पंचतंत्र की कहानी नंबर नौ, हंस और कछुआ। एक कछुआ और दो हंसों में गाढ़ी मित्रता थी। तालाब के किनारे वे हर दिन मिलते थे। एक वर्ष बहुत कम बारिश हुई। तालाब को सूखा देखकर हंसों को चिंता होने लगी। उन्हें पहाड़ के दूसरी ओर एक और तालाब का पता चला। उन्होंने वहां जाने का निर्णय किया। अपने प्रिय मित्र कछुए से वे दूर नहीं होना चाहते थे, इसलिए उन्होंने कछुए को भी साथ चलने के लिए कहा। कछुए ने कहा कि वह तो उड़ नहीं सकता है, पर उसके पास एक जुक्ति है। उसने हंसों को एक डंडी अपनी चोंच में पकड़ने के लिए कहा और डंडी को बीच से वह पकड़ लेगा। हंस राजी हो गए, पर उन्होंने कछुए को उड़ते समय अपना मुंह खोलने से मना किया। वे तीनों उड़ते हुए एक शहर के ऊपर से जा रहे थे। शहर के बच्चे इस आश्चर्यजनक दृश्य को देखकर खुश होकर शोर मचाने लगे। कछुए ने भी कुछ कहना चाहा। अपना मुंह खोलते ही वह गिर पड़ा और घायल हो गया। शिक्षा, बुद्धिमानों की सलाह अवश्य माननी चाहिए।